हो सारे, मैं विक्रम और आप सभी अच्छे होंगे। तो आज के वीडियोस में हम डिस्कस करने वाले हैं अपना जो AVFO का क्वेश्चन paper था 2017 का, उसका पार्ट फोर, और उसमें हम जनरल स्टडीज़ के जो 25 क्वेश्चन रहे थे फ्रेंड्स, तो उनको हम डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा एंड है 2017 के क्वेश्चन paper का। तो गाइस समय न गवाते हुए हम सीधे क्वेश्चन की ओर लौटते हैं। तो देखते हैं यहाँ पर आपके क्या क्वेश्चन रहते हैं। तो जनरल स्टडीज़ की हम बात करें तो गाइस जनरल स्टडीज़ में आपके हिंदी, मैथ्स और रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल नॉलेज, ये सारे क्वेश्चन आपके इंक्लूड रहते हैं 25 नंबर में। ओके, तो क्वेश्चन फर्स्ट यदि हम देखें कि यदि छह भुजाओं वाले बहुभुज के कोण संख्या सात बराबर 110 है तो कोण चार का मान ज्ञात करिए। तो गाइज यहाँ पर हमें कोण जो सात दिया हुआ है इसकी वैल्यू हमें दी हुई है 110, तो हमें जो ज्ञात करना है उस वह मान ज्ञात करना हमें चार। तो गाइज सबसे पहले अगर हम यहाँ पर हम बात करें तो हम कैसे इसको याद करेंगे, तो हम या तो गाइज ये जो दिया हुआ है एम और एल, या तो हम एम को अगर देखेंगे तो ये होगा हमारा पूरा 180, और अगर एल को अगर हम पूरे एल को अगर देखें तो ये हमारा होगा 180। ओके, अगर हम एल, ये एल, एम और एन अगर हम बात करें गाइस तो एम तो ये एम जो होगा यहाँ से यहाँ तक ये होगा 180, और अगर एल की हम बात करें तो ये होगा यहाँ से यहाँ तक 180। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर अपने सॉल्व करने के लिए समीकरण अगर लेते हैं तो पहले तो हमें ये बात करें कि एल और एम जो है एक दूसरे के समांतर हैं, तो यानी कि दोनों कोण जो रहेगा, यानी कि जो सात जो रहेगा वो तीन के बराबर रहेगा और चार जो रहेगा वह आठ के बराबर रहेगा। तो अगर एम की हम बात करें गाइस तो एम में अगर ये सात का जो कोण है ये 110 है, तो आठ की वैल्यू हम निकाल सकते हैं क्योंकि ये एक सौ अस्सी माइनस एक सौ दस, यानी कि इसकी वैल्यू जो आएगी गाइस एक सौ सत्तर, सॉरी सत्तर यहाँ पर इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि जो 180 में से अगर हम 110 अगर माइनस करते हैं तो जो कोण आठ की जो वैल्यू आएगी वो आएगी सत्तर, और समांतर है तो वो जो कोण आठ की मान है वही कोण चार की भी वैल्यू रहेगी। तो फ्रेंड्स इसका हमारा राइट आंसर जो रहेगा वो है सेवेंटी डिग्री। ओके, यानी कि जो कोण चार जो रहेगा उसकी जो वैल्यू जो रहेगी सेवेंटी डिग्री रहेगी। आगे सेकंड क्वेश्चन जो यहाँ पर कैंसिल दिया हुआ है, क्वेश्चन था गलत युग्म को चुनिए। तो ओष्ठ, हॉट, कदली, केला, कपोत, कोवा, चरम, चपड़ा। तो वही ये क्वेश्चन ही कैंसिल कर दिया गया है यहाँ पर। तो इसके बाद अगर हम थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो अपघटन क्रिया को पहचानिए। तो आइडेंटिफाइड द डिकम्पोजिशन रिएक्शन, यानी कि हमें उस क्रिया को पहचानना है जो हमारे पास एग्जाम्पल है जिनमें अपघटन हो रहा है। अपघटन यानी कि हम बोलते हैं कि वो अभिक्रिया टूट रही हो। तो पहले हम बात करें कि H2 plus O two यानी कि जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर जल बनते हैं तो ये अपघटन अभिक्रिया नहीं है। अपघटन वह होते हैं जिसमें टूटते हैं, तो यानी कि ये जुड़ रहे हैं तो ये अपघटन नहीं होगा। सेकंड की हम बात करें कैल्शियम कार्बोनेट यानी कि सी ए सी ओ थ्री जो बन रहा है C A O plus C O two यानी कि calcium oxide plus carbon dioxide यहाँ पर जो टूट रहे हैं जो कैल्शियम कैल्शियम कार्बोनेट से। ओके, तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर हम देखें सेवन टू सेवन सेकंड जो रहेगा अपना अपघटन रिएक्शन होगी। ओके, इसी प्रकार हम बात करें N A O H plus H C L, तो ये रहेगा N A C L plus H two O. इसे हम प्रतिस्थापन अभिक्रिया हम बोल सकते हैं, यानी कि एन ए जो है एच ओ एच के साथ चल के आ, पानी के तौर पर अलग हो जाएगा और एन ए जो है सी एल के साथ मिलकर सोडियम क्लोराइड या नमक बना लेगी। फोर्थ की हम बात करें सी यू ओ या copper oxide plus two H C L, तो ये बनेगा C U C L two plus H two O. C A C L two इस प्रकार इस लिए होगा क्योंकि सी ए की जो संयोजकता अगर बात करें हम, संयोजकता जो होती है दो होती हैं। तो सेकंड हमारा राइट आंसर रहेगा कैल्शियम कार्बोनेट का विघटन होगा C A O plus C O two, तो राइट आंसर हमारा रहेगा सेकंड वाला। आ, इसी प्रकार हम आगे चलते हैं कि अब फार्मल सीधे हम हिंदी में बात करें, चावल के भरे एक भरे हुए क्वार्टर को नौ हज़ार आठ सौ छप्पन रुपये में बेचकर किसान को बारह प्रतिशत का लाभ प्राप्त होता है। गेहूं की समान मात्रा समान राशि में बेचने पर उसे बारह प्रतिशत की हानि होती है, तो बताइए उसे कुल हानि हुई या लाभ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर ऐसे केस की हम बात करें तो ऐसे केस में हानि ही होती है, तो इसका जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह वो है one point four four percent. इसके आगे हम बात करें कि यदि किसी खास कोड भाषा में वेरी हैनी स्टेनी का मतलब गेट आउट मैन, स्टेनिश सोमी स्टैल्ट स्टैल्ट का मतलब जो है आउट ऑफ डेंजर, उसी कोड में स्टेनी के लिए कौन सा शब्द होगा। तो गाइज हमें जो यहाँ पर वर्ड फाइंड करना होगा क्योंकि वेरी हैनी स्टेनी का मतलब जो होता है गेट आउट मैन। ओके, तो स्टेनी इसमें भी है और इसमें गेट आउट मैन यानी कि तीन वर्ड हैं, तो स्टेनी का एक मतलब इनमें से कोई सा भी हो सकता है। इसी प्रकार हम सेकंड जो देखें कि स्टेनी शोमी शेल्ट, तो यहाँ पर ये रहेगा आउट ऑफ डेंजर, यानी कि दोनों में अगर हम कॉमन वर्ड की बात करें सेंटेंस में तो वह स्टेनी है और इनके जो मतलब की हम बात करें तो आउट, यानी कि स्टेनी का जो मतलब होगा गाइस वो आउट रहेगा, तो थर्ड आंसर हमारे पास आउट।
ओके, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। आगे हम बात करते हैं कि फर्न रिप्रोडक्टिव थ्रॉट यानी कि पर्णाभ या फर्न में किसके माध्यम से प्रजनन करते हैं। ऑप्शन है बीजाणु, जड़, कली या तना। तो बीजाणु या स्पोर्स की हम बात करें तो स्पोर्स इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि फर्न या जो पर्णाभ जो रहते हैं तो वह बीजाणु या स्पोर्स के माध्यम से प्रजनन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी गाइस इजी क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें योग करना है, जो हमारे पास इक्वेशन दी है कि सेवन पी की power three minus four P Q square minus नौ। सेकंड जो है कि minus Q square minus three minus five P की पावर थ्री एवं आठ माइनस सेवन पी की power three plus six Q square. तो फ्रेंड्स इसको हम सॉल्व करें तो पहले हम अपने जो घात के अनुसार इसे जमाएंगे। तो पीछे से अगर हम सॉल्व करते रहे तो यहाँ से नौ और आठ, ये माइनस के नौ और आठ का अगर हम योग करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास जो सॉरी माइनस के नौ और माइनस के तीन जो जुड़कर बारह होते हैं माइनस के, और उनमें से आठ अगर जाते हैं तो वो रहेगा चार। तो सीधे अगर हम पूरा सॉल्व न करते हुए यहाँ पर अगर आंसर देखें तो ये रहेगा हमारा फोर माइनस फाइव पी की power three plus four. Okay, अगर आपको डिटेल में अगर सॉल्व देखना है गाइस इन क्वेश्चन का तो आप जो है मैं पहले जो वीडियो अपलोड किए हुए हैं इसी बारे में, तो वो आप देख सकते हैं। आगे हम बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा मिश्र वाक्य है। मिश्र वाक्य बहुत इंपॉर्टेंट है। मिश्र वाक्य वह कहलाते हैं जिनमें किसी भी कंज-, कंजक्शन की अगर बात करें तो वह जुड़ा हो, या कि की है, यानी कि कोई भी अगर जोड़ने वाला अगर वाक्य आता है तो उसे मिश्र वाक्य कहा जाता है। तो चोर को देखकर सिपाही पकड़ने दौड़ा, नेताजी भाषण देकर चले गए, सेठ जानता था कि नौकर ईमानदार है, बिजली नहीं थी इसलिए अंधेरा है। ओके, तो ये रहेगा हमारा थर्ड वाला कि सेठ जानता था कि नौकर ईमानदार है, तो ये मिश्र वाक्य रहेगा। इसके बाद भारत भारती काव्य की रचना कर कौन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। मैथिली शरण, सॉरी गोपाल शरण सिंह नेपाली, मैथिली शरण गुप्त, नरेश मेहता या धर्मवीर भारती। तो इसके हम बात करें तो ये राइट आंसर रहेगा हमारा मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त जो है भारत भारती काव्य के रचनाकार हैं। आगे हम बढ़ते हैं कि the, the phenomenons which does not cause soil erosion is, यानी कि वह परिघटना जिसके कारण मृदा अपरदन नहीं होता है। तो डिफॉरेस्टेशन या चट्टान का विघटन या फ्लूड या ओवरग्रेजिंग, तो ये रहेगा गाइस हमारा राइट आंसर। तो मृदा का अपरदन जो रहता है वनोन्मूलन के कारण होता, सॉरी चट्टान का विघटन, चट्टानों का विघटन यानी कि चट्टानें जब नष्ट होगी तो उसका मेन रीजन रहेगा कि मृदा का अपरदन नहीं होगा। सॉरी मृदा का अपरदन जो होता है कि वनोन्मूलन, बाढ़ और अतिचारण के कारण होता है। चट्टानों के विघटन के कारण जो है कि मृदा अपरदन नहीं होगा। आगे हम बढ़ते हैं कि which Indian festival was Commemorated at the United Nation of the first time in 2016? तो संयुक्त राष्ट्र ने 2016 में सब पहली बार कौन सा त्यौहार मनाया? पोंगल, रक्षाबंधन, दिवाली या दशहरा? तो दिवाली इसका राइट आंसर रहेगा कि 2016 में संयुक्त राष्ट्र ने पहली बार जो है कि दिवाली का त्यौहार मनाया। आगे हम बढ़ते हैं कि द सम ऑफ, ये यहाँ पर हमें इक्वेशन को जोड़ना है, तो two upon nine plus five upon twelve plus one upon thirty six, तो इसको जोड़ना है। तो इसे जोड़ने के लिए सबसे पहले हम जो है यहाँ पर जो हर जो रहते हैं ऊपर अंश और नीचे हर, तो उनका एलसीएम लेंगे और एलसीएम के माध्यम से इनका योग कर देंगे। तो अगर इनका एलसीएम की बात करेगा तो एलसीएम रहेगा यहाँ पर छत्तीस, तो चार तरी बारह और, और चार दूनी आठ, आठ और बारह जो बीस और इक्कीस, इक्कीस बटे छत्तीस यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। अगर इसको हम काट पीट अगर करें तो सात बटे बारह। ओके, राइट आंसर रहेगा हमारा ये। आगे हम बढ़ते हैं कि complete the sentence choosing the right option कि the kept my friend for week, तो इंजरी या इनकेप्टेड या, तो राइट आंसर यही रहेगा हमारा फर्स्ट वाला कि द इंजरी या kept my friend incapacitated for week. आगे हम बात करें कि row of the cardboard box were stacked in corner ready to be picked up the up and transport. तो ये रहेगा यहाँ पर uh, इसका राइट आंसर ए ए। आगे हम बात करते हैं कि choose the option that take out all the noun in the sentence. तो alcoholism is a big problem, big problem in the country. तो ऑप्शन जो रहेंगे प्रॉब्लम या country, big problem country, alcoholism country या अल्कोहलिज्म प्रॉब्लम और कंट्री। तो यहाँ राइट आंसर रहेगा हमारा नाउन अगर हम फाइंड करना तो वो रहेगा अल्कोहलिज्म प्रॉब्लम और कंट्री। ओके, तो फोर्थ हमारा राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, इजी क्वेश्चन भी है बहुत, क्योंकि अगर अक्सर लोग जो है बड़े क्वेश्चन देकर घबरा जाते हैं, तो हमें पहले जो है सबसे पहले क्वेश्चन को अच्छी तरह पढ़ लेना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा है। तो एक व्यवसाय दस लोगों को काम में लेता है, तो उनके वेतन जो है पैंतीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये, पंद्रह हज़ार रुपये, बारह हज़ार, बारह हज़ार, बारह हज़ार, बारह हज़ार, बारह हज़ार और दस हज़ार रुपये और दस हज़ार रुपये। तो वेतन का मोड़ या बहुलक ज्ञात करना है। बहुलक जैसे कि हमें नाम से ही पता चल रहा है, बहुलक मतलब वह होते हैं जिनमें की मात्रा सबसे ज़्यादा हो, यानी कि बहुत बार प्रयोग कर किए जाते हो। तो सबसे ज़्यादा इसमें दिए हुए हैं बारह हज़ार, तो इसका राइट आंसर हमारा रहेगा बारह हज़ार। तो बहुलक यानी कि सबसे ज़्यादा जो है कि बारह हज़ार व्यक्ति को दिए जाते हैं। इसके बाद जो इंद्रियों को वश में कर लेते हैं, इसके लिए एक शब्द का चुनाव करिए। तो जिताक्षर, जितेंद्रिय, जिज्ञासा या जिजीविषा।
तो जितेंद्रिय इसका राइट आंसर है कि जो इंद्रियों को वश में कर ले उसे जितेंद्रिय कहते हैं। इसी बात आगे हम बढ़ते हैं कि choose the appropriate preposition of the given sentence. तो प्रीपोजिशन हमें सिलेक्ट करना है। Fill in the blanks all the subject, fill in the blanks the school curriculum perhaps the most difficult subject is the study of language, sorry language. तो इसके में ऑप्शन जो हमारे पास for, against, of, after of of या of in of, under in of. तो राइट आंसर रहेगा हमारा ऑफ इन ऑफ। तो of all subject in the school curriculum prepare is the most difficult subject in the study of language. Okay, आगे हम बढ़ते हैं कि choose the appropriate use to fill in the blanks. तो he is fill in the blanks in the type of meal, not, not at all, never, तो नेवर इसका राइट आंसर रहेगा। इसी प्रकार हम आगे बढ़ते हैं कि निम्न में से किस ग्रह की सबसे कम घूर्णन अवधि है? बुध, पृथ्वी, बृहस्पति या वरुण। तो बृहस्पति या राइट आंसर रहेगा इसका, क्योंकि इसकी घूर्णन जो है सबसे कम अवधि है। प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी की हम बात करें तो who is the director of the enforcement directorate. तो ये रहेगा ऑप्शन हमारे पास। अगर बात करें ए के सिंह ज्योतिष, करनाल सिंह, बी एस बी या निर्भय शर्मा। तो करनाल सिंह की हम बात करें तो वह जो है ईडी के प्रवर्तन निदेश, ईडी के जो डायरेक्टर थे 2017 की अगर आप बात करें सबके। ओके, तो नेक्स्ट हम बात करें यदि मदर को M O T H E R को L N S G D U से कोडित किया जाता है तो G R A N D S O N को कैसे कोडित किया जाएगा? तो गाइस कोडेड वर्ड है यहाँ पर, तो बहुत ही ये भी ईजी है, तो इसका राइट आंसर हम सीधे देख लेते हैं। आ, ये रहेगा हमारा फोर्थ वाला। ओके, तो F Q Z M C R N M. Okay, इसी प्रकार हम बात करते हैं प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किस वेद से लिया गया है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो ऋग्वेद इसका राइट आंसर रहेगा। ऋग्वेद जो सबसे प्राचीन ग्रंथ है, तो इसमें से जो है कि गायत्री मंत्र लिया गया है। आगे बढ़ते हैं कि choose the correct form of the sentence the given sentence. तो I fill in the blanks a very intelligent interesting book at the moment. तो I am reading a very interesting book at the moment. तो फोर्थ इसका राइट आंसर रहेगा। और अंतिम क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि यहाँ परसेंटेज हमें निकालना है कि 60 का एक बटे पंद्रह परसेंट हमें निकालना है। तो क्या रहेगा गाइस, यहाँ पर सीधे हम देख लेते हैं पंद्रह चौक साठ, यानी कि चार हमारा राइट आंसर रहेगा। यहाँ पर हमें परसेंट निकालना है साठ का पंद्रह परसेंट। ओके, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आज के वीडियोस में बस इतना ही, और मिलते हैं नई वीडियोस के साथ। तब तक धन्यवाद, और आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि कोई भी नई वीडियोस रहे तो उसे आप मिस न कर पाए। Thanks for watching guys.